हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मेरा नाम है इमरान और welcome to my YouTube channel Emu blog. Emu blog में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ भारतीय रेलवे में Goods Guard, जिनको ट्रेन मैनेजर कहते हैं, उनकी सैलरी कितनी होती है। और आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये एक सौ परसेंट ओरिजिनल पे स्लिप है। दोस्तों, भारतीय रेलवे में जितने भी Goods Guard होते हैं उनकी सैलरी फिक्स नहीं होती है, सैलरी वेरी करती है। और सैलरी के वेरिएशन का जो कारण होता है वो ये होता है कि अलग-अलग सिटीज़ के हिसाब से, क्योंकि मेट्रो सिटी है या सिटीज़ होती हैं, ए बी सी टाइप की सिटी होती हैं जिनको रेलवे में एक मानक स्टैंडर्ड देता है, तो उसके अकॉर्डिंग जो हमारा एच आर ए होता है वो चेंज हो जाता है। कहीं पर नौ परसेंट, अठारह परसेंट या सत्ताईस परसेंट होता है। और साथ ही साथ क्योंकि ये जो Goods Guard होते हैं ये रनिंग करते हैं, रनिंग एक रनिंग जॉब होती है, एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन को ट्रैवल करते हैं, तो इनको उस ट्रैवलिंग का भी एक अलाउंस दिया जाता है। तो उस ट्रैवल अलाउंस के कारण इनकी जो सैलरी है उसमें भी अंतर आ जाता है। किसी ने मान लीजिए एक महीने के अंदर दो हज़ार किलोमीटर ट्रैवल किया, किसी ने तीन किया, किसी ने पाँच किया, तो उस ट्रैवलिंग अलाउंस की वजह से भी इनकी सैलरी में काफ़ी डिफरेंस आ जाता है। और बाकी दोस्तों, किसी ने लीव ली है किसी मंथ में और नेशनल हॉलीडे क्या पड़ते हैं, तो हर मंथ जो जितना भी रनिंग स्टाफ होता है रेलवे में, चाहे वो लोको पायलट हो या Goods Guard हो, इनकी सैलरी चेंज होती रहती है। तो दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर जो सैलरी स्लिप शो हो रही है आप देख सकते हैं, ये नॉर्दर्न रेलवे के मुरादाबाद डिवीज़न के Goods Guard की सैलरी स्लिप है और ये फरवरी मंथ दो हज़ार तेईस की पे स्लिप है। इनका नाम है राकेश कुमार मीना और इनका जो डिजिग्नेशन है वो है, देखिए, रनिंग ट्रेन मैनेजर गुड्स। ये गुड्स के यानी कि मालगाड़ी के एक गार्ड की सैलरी स्लिप है जिनको ट्रेन मैनेजर कहते हैं, और ये डिपार्टमेंट ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट के अंतर्गत आते हैं। और इनका जो स्टेशन है जहाँ पर इनकी पोस्टिंग है वो है मुरादाबाद। इनकी बिल यूनिट आधार नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है। दोस्तों, ये ट्रेन मैनेजर की जो पोस्ट होती है लेवल फाइव के अंतर्गत आती है और इनका जो इनिशियल ग्रेड पे होता है जिस पर इनकी शुरुआती वैकेंसी होती है वो चौबीस सौ ग्रेड पे पर इनकी एंट्री होती है। दोस्तों, इनकी जो डेट ऑफ इंक्रीमेंट है, जब इनका इंक्रीमेंट लगेगा, वेतन में जो वृद्धि होगी चार चौबीस को, और इनकी जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये अठारह चार दो हज़ार बाईस इनकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग है। इनको अभी ज्वाइन किए हुए लगभग एक साल हुआ है। इस समय मार्च चल रहा है जब ये मैं वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ, और इनको एक साल होने वाला है। और एक साल बाद इनकी सैलरी क्या है आइए हम देखते हैं। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर शो हो रहा है कि इनका जो ग्रॉस पे बना है वो बयासी हज़ार एक सौ इक्कीस रुपये है और नेट पे इनके जो अकाउंट में सैलरी आई है वो बयासी हज़ार इक्यानवे रुपये की अकाउंट में एंट्री हुई है। आइए मैं आपको नीचे दिखाता हूँ कि इनको कौन-कौन से अलाउंसेस मिले हैं जिससे कि इनकी सैलरी इतनी ज़्यादा बनी है। देखिए दोस्तों, जो Goods Guard की जो एंट्री होती है शुरुआती तौर में इनको लगभग एक साल होने वाला है, इनका इंक्रीमेंट लग चुका है एक जनवरी में, तो वो उनतीस हज़ार दो सौ पर इनकी एंट्री होती है।
जो इनका बेसिक पे होता है। लेकिन इस समय इनका जो बेसिक पे है वो तीस हज़ार सौ रुपये और डीए जो डीआरएनएस अलाउंस है वो चौदह हज़ार आठ सौ उनहत्तर का बना है। हाउस रेंट रेंट अलाउंस जो एचआरए है देखिए वो सात हज़ार तैंतालीस रुपये का। ट्रांसपोर्ट के लिए आने जाने के लिए रेलवे सुविधा देता है जो कि इनको मिला है चौबीस सौ चौरासी रुपये का। और किलोमीटर अलाउंस जो कि बना है सबसे ज़्यादा तेईस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये का। तो दोस्तों किसी भी Goods Guard या ट्रेन मैनेजर की जो सैलरी में डिफरेंस आता है वो इसी किलोमीटर अलाउंस की वजह से आता है, जो कि इनका बना है तेईस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये। किसी किसी Goods Guard का जो अलाउंस ट्रैवलिंग अलाउंस होता है वो अठारह हज़ार, पंद्रह हज़ार या इससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो इनका जो किलोमीटर अलाउंस है ये है तेईस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये का। दोस्तों ये जो ट्रैवलिंग अलाउंस है मुरादाबाद डिवीज़न में क्या होता है, जो ट्रैवलिंग अलाउंस है ये जनवरी मंथ का ट्रैवलिंग अलाउंस है, यानी एक मंथ लेट चलते हैं। अगर हमने जनवरी मंथ में जो ट्रैवलिंग अलाउंस हमारा ट्रैवल किया बना है वो हमारा फरवरी में आएगा और जो फरवरी में हम अपनी ड्यूटी करेंगे वो हमारा उसका पेमेंट मार्च में आएगा। तो इसलिए फरवरी की स्लिप में जो इनका ट्रैवलिंग अलाउंस किलोमीटर अलाउंस आया वो आया तेईस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये का। और देखिए सेल अलाउंस एक सौ साठ रुपये, जो कि ट्राई कलर टॉर्च होती है उसको चलाने के लिए सेल के लिए एक पैसा मिलता है वो होता है एक सौ साठ रुपये। लीव अलाउंस इन्होंने जो लीव ली है उसका इनका मिला है पाँच सौ तिरासी रुपये। और देखिए नाइट ड्यूटी अलाउंस, नाइट में ड्यूटी करने का यूनिट के हिसाब से इनको जो पेमेंट मिला है वो चौबीस सौ पैंतीस रुपये हुआ है, क्योंकि इन्होंने नाइट में ड्यूटी की है। और नेशनल हॉलीडे अलाउंस, और नेशनल हॉलीडे के दिन इन्होंने काम किया, कोई छुट्टी नहीं ली, इसलिए उनको चार सौ सत्तर रुपये नेशनल हॉलीडे अलाउंस मिला है। इस प्रकार दोस्तों इनका जो टोटल अमाउंट बना है, ग्रॉस पेमेंट बना है, वो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये बना है बयासी हज़ार एक सौ इक्यासी रुपये। और दोस्तों इनके रेलवे एम्प्लॉयज़ इंश्योरेंस स्कीम में तीस रुपये का डिडक्शन हुआ है। इस समय अभी इनका न्यू ज्वाइनिंग है तो एनपीएस नहीं कट रहा है, और एनपीएस नहीं कटने से लगभग इनको जो कटेगा वो लगभग छः हज़ार के आसपास इनका एनपीएस कटेगा, पाँच से छः हज़ार। तो इनकी सैलरी में अभी जो नेट पेमेंट है उसमें से और कम हो जाएगा, लेकिन ग्रॉस सैलरी का यही रहेगा। इस समय इनकी जो अकाउंट में सैलरी आ रही है वो आइए दिखाता हूँ कितनी है। तो देखिए दोस्तों जो नेट पेमेंट होता है, ग्रॉस पेमेंट में से अगर हम जो टोटल रिकवरी होती है हमारी थर्टी रुपये घटा देंगे तो ग्रॉस पेमेंट बनेगा। और ग्रॉस पेमेंट इनके अकाउंट में जो इस समय आ रहा है वो आ रहा है eighty two thousand ninety one rupees, यानी बयासी हज़ार इक्यानवे रुपये इनके अकाउंट में आए हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि भारतीय रेलवे Goods Guard की सैलरी कितनी होती है। तो ये अलग-अलग मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि डिवीज़न और सिटीज़ और किलोमीटर अलाउंस पर डिपेंड करती है, जिससे सैलरी वेरी होती होती रहती है। दोस्तों ये तो केवल अभी Goods Guard के ट्रेन मैनेजर की सैलरी है, और वंदे भारत या राजधानी पर काम करने वाले Goods Guard की सैलरी बहुत ज़्यादा होती है। समय समय पर अलग-अलग विभाग में रेलवे में काम करने वाले लोगों की सैलरी स्लिप लेकर आता रहता हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग मोटिवेट रहें, इस चीज़ को देखें और अपनी तैयारी को बरकरार रखें। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।